kisan andolan को 2 दिनों का विराम दिया गया है। इस बीच एक किसान की मौत की खबर आ रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बुधवार को खनौरी सीमा पर सुरक्षाकर्मियों और प्रदर्शनकारी किसानों के बीच झड़प हुई, जिसमें भटिंडा के 21 वर्षीय किसान shubhkaran singh की मौत हो गई है। झड़प में 12 पुलिसकर्मी के घायल होने की भी खबर है। मामले को लेकर पटियाला स्थित राजिंदरा अस्पताल के डॉक्टर ने बताया कि मृतक के सिर पर चोट थी। हालांकि उनकी मौत का सही कारण पोस्टमार्टम के बाद ही सामने आ सकेगा। दिल्ली की सीमा पर प्रदर्शन कर रहे किसानों ने कहा कि पुलिस आंसू गैस के गोले के साथ रबर की गोलियां भी चलाती नजर आई, जिससे हमें चोटें आई हैं। वहीं हरियाणा पुलिस की ओर से कहा गया है कि किसानों ने सुरक्षाकर्मियों पर पत्थरों के साथ लाठियों से भी हमला किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार खनौरी सीमा पर हरियाणा पुलिस की गोलीबारी में मौर भटिंडा के shubhkaran singh की मौत हो गई है। इस खबर के साथ ही पूरे पंजाब में शोक की लहर दौड़ गई। मृतक 2 बहनों का इकलौता भाई था। इस युवा की मौत पर पंजाब के मुख्यमंत्री bhagwant mann ने दुख व्यक्त किया है। वहीं वरिष्ठ कांग्रेस नेता प्रताप सिंह बाजवा ने दावा किया है कि shubhkaran singh की मौत पुलिस द्वारा चलाई गई रबर की गोली की वजह से हुई।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।